Hi guys, welcome to Edu ketan. Guys, इस वीडियो में paper two, GS paper two BPSC का जो MAINS का चल रहा है उसमें सेक्शन फर्स्ट का पॉलिटी का पार्ट डिस्कस करेंगे। तो इस वीडियो में पॉलिटी के कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स मैंने आपको पहले बता चुका हूँ कि कौन-कौन से टॉपिक करने हैं, उन्हीं टॉपिक को किया जाएगा। एक बार फिर से मैं आपको याद दिला देता हूँ कि जो पॉलिटी का सेक्शन होगा GS PAPER 2 में सेक्शन फर्स्ट, उसमें कौन-कौन से टॉपिक करना है आप लोग ध्यान से सुनिए। प्रॉपर्टीज ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशंस करना है, प्रियम्बल करना है, फंडामेंटल राइट्स करना है, directive principles of state policies मतलब डीपीएसपी करना है, फंडामेंटल ड्यूटीज करना है, कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स करना है, पार्लियामेंट्री एंड फेडरल सिस्टम करना है, सेंटर स्टेट रिलेशंस करना है। उसके बाद प्रेसिडेंट करना है, एग्जीक्यूटिव प्राइम मिनिस्टर्स करना है, चीफ मिनिस्टर्स करना है, गवर्नर करना है, जुडिशरी करना है, जबकि गवर्नर सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक हो जाता है। लोकल इंस्टीट्यूशंस करना है means PRI, Panchayati Raj institutions, elections commissions करना है, कास्ट इन पॉलिटिक्स करना है, लैंग्वेजेस करना है, रीजनलिज्म करना है, कम्युनलिज्म करना है, रिजर्वेशन करना है, जुडिशियल एक्टिविज्म करना है। ये सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, हम एक बाय एक करके करेंगे। ओके, एक एक करके देखेंगे। फ्रेंड्स, मैं आप लोगों से एक सजेशन मांगना चाहूँगा, क्योंकि पीपीटी बनाना थोड़ा सा मुश्किल हो रहा है, तो मैं ये चाह रहा हूँ कि जो लक्ष्मीकांत का पीडीएफ है, जो जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स बताया हूँ मैं उस टॉपिक से आपको कवर अप करवा दूँ। अगर आप लोग कहेंगे तो मैं पीडीएफ के फॉर्म में आपसे डिस्कस कर दूंगा, क्योंकि Laxmikant is a self a note, एक तरह से कह सकते हैं वो अपने आप में एक नोट्स है, और उससे रिट्रीव करके इन्फॉर्मेशन को लिखना एक तरह से डबल मेहनत हो जाती है। तो अगर आप लोग कहेंगे तो मैं उससे करवा दूंगा डिस्कशन, नहीं तो मैं इसको फिर से P-, PDF के फॉर्म में ही कंटिन्यू रखूंगा पीपीटी बनाकर। ओके, अगर आप लोग कहेंगे तो मैं अदर पार्ट्स पे थोड़ा काम करूंगा, जिससे मेरा काम आसान हो जाएगा और आप लोगों के लिए भी सही कंटेंट मिल जाएगा। और मैं साइंस एंड टेक्नोलॉजी के पार्ट्स का कंटिन्यू रखूँगा फिर पीडीएफ के फॉर्म में, और फिर इकोनॉमी और ज्योग्राफी को पीडीएफ के फॉर्म में करता रहूँगा, और उस सॉरी पीपीटी के फॉर्म में नोट्स बनाकर जिस प्रकार से मैं आपको प्रोवाइड करवाता हूँ। और पॉलिटी को मतलब लक्ष्मीकांत का ही जो चैप्टर्स इंपॉर्टेंट है मैं उसको डिस्कस कर दूंगा। आप लोग कमेंट्स में बताइएगा क्या करना है। ओके फ्रेंड्स, चलिए आज हम देखते हैं salient features of the constitution. Salient features of, of the constitution में कॉन्स्टिट्यूशंस के लगभग 15 से 16 फीचर्स दे रखे हैं, उसके बारे में देखेंगे। बाकी बात देखिए, यहाँ जो फीचर्स दे रखे हैं ना वो आगे जाकर एक टॉपिक के रूप में आ, आ जाता है, उस टॉपिक के रूप में डिस्कस करेंगे। और एज it is feature से कोई सवाल नहीं आएगा, ऐसा नहीं पूछेगा कि चलिए आप पॉलिटी का फीचर, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशंस का जो फीचर्स है उसको डिस्कस कीजिए, ऐसा कुछ सवाल नहीं पूछेगा। ओके, देखिए अब इंडियन कॉन्स्टिट्यूशंस है ना, ये वर्ल्ड का सबसे लेंथिएस्ट कॉन्स्टिट्यूशंस माना जाता है रिटन फॉर्मेट्स में। ओके, और ये एक कंट्री से लिया हुआ कॉन्स्टिट्यूशंस नहीं है, इसको लेने के लिए लगभग इंडिया वर्ल्ड के बहुत सारे कंट्रीज़, मतलब कह सकते हैं उस समय का जितने भी कंट्रीज़ के पास कॉन्स्टिट्यूशंस था और जो भी रिपब्लिक या फिर डेमोक्रेटिक कंट्रीज़ थे, सभी कंट्रीज़ से कॉन्स्टिट्यूशंस का कुछ ना कुछ पार्ट्स लिया गया।
उसके बाद जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट है 1935, उससे बहुत ज़्यादा पार्ट्स लिए गए, क्योंकि government, government of India acts का ही एक तरह से कह सकते हैं एक्सपेंडेड फॉर्म या फिर एक्सटेंशंस है कॉन्स्टिट्यूशंस ऑफ इंडिया, ओके, जिसको डिटेल फॉर्मेट्स में लिखा गया। अब है क्या कि कॉन्स्टिट्यूशंस जो है मतलब थोड़ा सा अदर अदर कंट्रीज से लिया गया है, तो इंडिया का कॉन्स्टिट्यूशन इसीलिए सब कंट्रीज से थोड़ा सा डिफरेंट हो जाता है, क्योंकि आप अगर सब चीज़ से थोड़ा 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 करके लेते हैं तो वो अपना कुछ नहीं होता है, उसका किसी का कुछ नहीं होता, वो एक अलग चीज़ों को लेकर आता है और वो कॉकटेल हो जाता है। इसी तरह इंडिया का जो कॉन्स्टिट्यूशन है ना, वो तो मिक्स, मतलब एक तरह से कह सकते हैं बहुत सारे कंट्रीज़ का जो अच्छाई है उसको लेकर बनाया गया है, इसीलिए इसको वर्ल्ड के सबसे बेस्ट कॉन्स्टिट्यूशंस के रूप में रखा गया है और सबसे बेटर कॉन्स्टिट्यूशंस माना जाता है। ओके, जितने भी डेमोक्रेटिक कंट्री है उसके बेसिस पे इसको सबसे better constitutions of the India माना जाता है। अब थोड़ा सा इंट्रोडक्शंस का पार्ट हो गया कि क्या कैसे था, हमने बहुत सारे कॉन्स्टिट्यूशंस इसको लिए हैं। अपन इंग्लिश को रीड नहीं कर रहे हैं, ध्यान रखिएगा, ओके, क्योंकि उसका कोई फ़ायदा नहीं है। मैं आपको कॉन्सेप्ट समझा दूंगा कि क्या है नहीं है। अब देखिए, इसको वर्ल्ड को वर्ल्ड का सबसे लेंथिएस्ट कॉन्स्टिट्यूशन बोला जाता है, मतलब सबसे बड़ा या सबसे लंबा कॉन्स्टिट्यूशन कह सकते हैं। इसका ये कारण है कि मतलब lengthiest constitution of the world बोला जाता है क्योंकि ये बहुत चीज़ों को बहुत ही डिटेल और कॉम्प्रिहेंसिव वे में कवर किया है। और जब उन्नीस सौ उनचास को, 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को इसको अडॉप्ट किया गया था, ध्यान रखिएगा एडॉप्शन डेट क्या है, 26 नवंबर, 26 नवंबर 1949, 1949 मतलब 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को, उनचास को इसको एडॉप्ट किया गया था। तो उस दिन को जो इसका एडॉप्टेशन डेट था, उस दिन इस कॉन्स्टिट्यूशन में तीन सौ पंचानवे आर्टिकल था, 22 पार्ट्स थे। कितने पार्ट्स थे? 22 और 8 शेड्यूल्स थे और प्रियम्बल भी था। क्या था? प्रियम्बल भी था। उस दिन इतने चीज़ कॉन्स्टिट्यूशंस में था। अभी प्रेजेंटली देखा जाए तो उसके बाद लगभग 42 सेकेंड में, forty second, forty second amendment act जो था उसको मिनी कॉन्स्टिट्यूशन बोला जाता है, इंडिया का मिनी कॉन्स्टिट्यूशन बोला जाता है। उसका ये कारण है कि लगभग उसमें बहुत ज़्यादा अटेम्प्ट अमेंडमेंट किया गया है, बहुत ज़्या-, बहुत ज़्यादा चीज़ों को अमेंड किया गया है और जो इम्पोर्टेंट फीचर्स थे सेकुलरिज्म से लेकर सोशलिज्म से लेकर इंटीग्रिटी तक के कॉन्स्टिट्यूशंस को या फिर अन्य चीज़ों को भी वो अमेंड किया है, तो इसलिए उसको मिनी कॉन्स्टिट्यूशंस बोला जाता है। ओके, तो अब मोटा मोटी एक तरह से ये समझ लीजिए कि उसके बाद लगभग 70 से लेकर 80 आर्टिकल्स एडअप हुआ है उन्नीस सौ उनचास के बाद इंडिया के कॉन्स्टिट्यूशंस में। अब इसका अभी प्रेजेंट डे में इसका फिगर लगभग 470 आर्टिकल के आसपास पहुंच चुका है। प्रियम्बल है ही, प्रियम्बल में भी एक बार अमेंडमेंट हो चुका है। उसके बाद 25 पार्ट्स, पहले कितने पार्ट्स में थे? 22 पार्ट्स में, अब टोटल पार्ट्स 25 हो गए हैं। पहले 8 शेड्यूल थे, अब टोटल शेड्यूल्स 12 हो गए हैं। ओके, शेड्यूल्स नाइन्थ, टेंथ और एलेवेंथ, ट्वेल्थ, चार शेड्यूल्स एक्स्ट्रा जोड़े गए हैं और टोटल नंबर ऑफ शेड्यूल्स बारह हो गए। ओके, अब ये बोला जाता है कि किसी भी वर्ल्ड के कॉन्स्टिट्यूशंस में इतने आर्टिकल्स एंड शेड्यूल्स नहीं है। No other constitutions in the world has so many articles and schedules. Okay, world के किसी भी कॉन्स्टिट्यूशंस में इतने आर्टिकल एंड शेड्यूल नहीं है। तो चलिए फ्रेंड्स, ये तो फीचर्स ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशंस का पहला फीचर्स देखिए कि लेंथिएस्ट कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ वर्ल्ड क्यों बोला जाता है। अब दूसरा है कि drawn from the various sources. आपको पता है कि बहुत सारे सोर्सेज से लिया गया, मतलब कॉन्स्टिट्यूशंस बहुत सारे सोर्सेज से लिया गया। क्या क्या सोर्सेज है इसका ये देख लेते हैं। पहला सोर्सेज ये है कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट से जो कॉन्स्टिट्यूशंस का स्ट्रक्चरल, स्ट्रक्चरल फॉर्मेट्स है, स्ट्रक्चरल पार्ट्स कह सकते हैं, स्ट्रक्चरल पार्ट जो है, स्ट्रक्चरल पार्ट कॉन्स्टिट्यूशंस का, कॉन्स्टिट्यूशंस का स्ट्रक्चर क्या होना चाहिए, वो मैक्सिमम चीज़ गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट से लिया गया है। जो फिलोसफिकल पार्ट्स है, फिलोसफिकल कॉन्स्टिट्यूशंस के फिलोसफिकल पार्ट कौन-कौन से हो जाएंगे, फंडामेंटल राइट्स हो जाएगा और डीपीएसपी मतलब directive principles and states policies हो जाएगा। ये दोनों, एक तो फंडामेंटल राइट्स को अमेरिकन कॉन्स्टिट्यूशन से लिया गया है और डीपीएसपी आयरिश कॉन्स्टिट्यूशन से लिया गया है। कहाँ से लिया गया है? आयरिश कॉन्स्टिट्यूशन से। ओके फ्रेंड्स, इसके अलावा अगर आपको लिस्ट चाहिए तो लिस्ट प्रोवाइड करवा दिया जाएगा, क्योंकि फ्रेंड्स सारे लिस्ट को अगर मैं कवर अप करने लगूंगा तो फिर वो मुश्किल हो जाएगा मेरे लिए भी। इसीलिए मैं आपसे कह रहा हूँ कि जो टॉपिक या जो चैप्टर करना है उसका पीडीएफ, जो बुक का पीडीएफ है ओरिजिनली, मैं उसको डिस्कस कर दूंगा, क्योंकि ऑल पूरे चीज़ को टाइप करना फ्रेंड्स थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है काम, थोड़ा सा लेंदी काम हो जाएगा मेरे लिए भी, और वक्त नहीं है, फिर मैं अदर सब्जेक्ट्स को प्रिपेयर करके आप लोगों के लिए नहीं ला पाऊंगा और हैम्पर होगा काम। ओके, तो आप लोग बताइएगा कमेंट्स में कि क्या करना है आगे से, मैं कैसे करूं, पीडीएफ को कंटिन्यू रखूं, इस बार पीपीटी को कंटिन्यू रखूं। ऐसे मैं एक बार पीडीएफ आपको बताऊंगा करके कि कैसा होता है और किस तरह से करूंगा, ताकि आप लोग को समझ में आ जाए कि पीडीएफ बेटर है या फिर ये बेटर रहेगा। अगले बार जो वीडियो होगा, अगले टॉपिक का जो वीडियो होगा वो पीडीएफ पे ही चर्चा करेंगे। उसके बाद political part of the constitution है कि पॉलिटिक इंडिया का कैसा होना चाहिए, पार्लियामेंट्री गवर्नमेंट होना चाहिए, प्रेसिडेंशियल गवर्नमेंट होना चाहिए। इस प्रकार का जो पॉलिटिकल स्ट्रक्चर है वो ब्रिटिश कॉन्स्टिट्यूशन से लिया गया है, इसको ध्यान रखिएगा। ओके फ्रेंड्स, तो ये drawn from the various sources हमने देख लिया। उसके बाद भी बहुत सारे चीज़ें हैं, जुडिशरी है, उसके बाद कंकरेंट लिस्ट है, बहुत सारे चीज़ है, जुडिशियल रिव्यू है, ये सब कहाँ से लिया गया वो सब भी चीज़ है, वो अलग अलग एक लिस्ट है, वो पूरा लिस्ट प्रोवाइड करवाना पड़ेगा। उसके बाद blend of rigidity and rigidity and flexibility, मतलब क्या इंडिया का कॉन्स्टिट्यूशन ना ज़्यादा रिजिड है ना ज़्यादा फ्लेक्सिबल है, मतलब blend of rigidity and flexibility, मतलब बीच का चीज़ है, ना ज़्यादा लूज है ना ज़्यादा रिजिड है। मीन्स ये ना साधारण लॉ से अमेंड हो रहा है ना ज़्यादा हार्ड लॉ इनके लिए जरूर, जरूरी, जरूरी है अमेंड करने के लिए। ओके फ्रेंड्स, अब ये कह रहा है कि रिजिड कॉन्स्टिट्यूशंस का मतलब ये होता है कि उसको अगर अमेंड, उसका अमेंडमेंट करना है तो उसमें एक स्पेशल प्रोसीजर्स लगता है उसके अमेंडमेंट करने के लिए, जैसे कि अमेरिका का कॉन्स्टिट्यूशंस, क्योंकि अमेरिका के कॉन्स्टिट्यूशंस को अमेंड करने के लिए एक स्पेशल लॉ होते हैं। ओके, अगर कोई कॉन्स्टिट्यूशन फ्लेक्सिबल है तो उसको अमेंडमेंट करने के लिए एक ऑर्डिनरी प्रोसीजर या ऑर्डिनरी लॉ प्रोसीजर से भी हम अमेंडमेंट कर सकते हैं, उसको हम फ्लेक्सिबल कॉन्स्टिट्यूशन बोलेंगे। वो ब्रिटिश कॉन्स्टिट्यूशन जैसा हो जाएगा। क्या इसका उदाहरण में ब्रिटिश कॉन्स्टिट्यूशन को रख लीजिए। लेकिन इंडिया का जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो नाइदर फ्लेक्सिबल है नोर रिजिड है, मीन्स दोनों का मिक्सअप है, दोनों का बीच वाला पार्ट है, वो ज़्यादा ना फ्लेक्सिबल है ना ज़्यादा रिजिड है। अब अठारह तेरह सौ अड़सठ जो है कॉन्स्टि सॉरी फ्रेंड्स तीन सौ अड़सठ, थ्री सिक्सटी एट जो आर्टिकल है, आर्टिकल थ्री सिक्सटी एट जो कॉन्स्टिट्यूशंस के अमेंडमेंट्स के बारे में बताता है, उसमें दो प्रकार के अमेंडमेंट्स को बताया गया है। ती, ऐसे अमेंडमेंट्स तीन प्रकार का होता है, आप ध्यान रखिएगा। एक ऑर्डिनरी अमेंडमेंट्स होता है जिस, जिसमें ordinary bill sorry ordinary amendments होता है, दूसरा होता है स्पेशल अमेंडमेंट्स, और उसके बाद स्पेशल मेजोरिटी के साथ हाफ ऑफ द स्टेट्स का रेटिफिकेशन जरूरी हो जाता है। वो होता है एक सिर्फ स्पेशल मेजोरिटी होता है, एक ऑर्डिनरी मेजोरिटी के साथ अमेंडमेंट करना होता है। जो ऑर्डिनरी मेजोरिटी के साथ जिसमें अमेंडमेंट होता है वो 368 के अंदर नहीं आता है। ध्यान रखिएगा, जो प्रोविजन ऑर्डिनरी मेजोरिटी के साथ या फिर सिंपल मेजोरिटी के साथ होगा या साधारण मेजोरिटी के साथ होगा, वो प्रोविज़न को 368 में नहीं रखा गया है। जो प्रोविज़न स्पेशल मेजोरिटी के साथ और स्पेशल मेजोरिटी और उसके साथ साथ आधे या उससे अधिक स्टेट का सहमति चाहिए, उस प्रोविज़न को आर्टिकल 368 में रखा गया है। इसीलिए जो इसमें टू टाइप्स के अमेंडमेंट्स ही हैं सिर्फ, ध्यान रखिएगा। ओके, यही चीज़ को यहाँ बताया गया है। अब हम आगे देखते हैं कि ब्लेंड ऑफ रिजिडिटी में हो गया। अब देखिए federal systems with unitary bias, क्योंकि इंडिया का कॉन्स्टिट्यूशन ना नाइदर फेडरल है कंप्लीट रूप से ना यूनिटरी है। ओके, ये बीच के स्पिरिट्स को दर्शाता है। क्या करता है ये? बीच वाले स्पिरिट्स को दर्शाता है। इसीलिए हम कह सकते हैं कि इसमें कुछ फेडरल सिस्टम्स के प्रोविजंस भी हैं और कुछ यूनिटरी सिस्टम्स के प्रोविजंस भी हैं। अब जैसे कुछ फेडरल सिस्टम्स के प्रोविजंस को देख लीजिए कि फेडरेशन इसको कैसे कह सकते हैं और फेडरल सिस्टम्स का क्या प्रोविजंस है। टू गवर्नमेंट है, ओके, डिविजन्स ऑफ पावर है, रिटर्न कॉन्स्टिट्यूशन है। डिवीजन ऑफ पावर्स का मतलब स्टेट और सेंटर के बीच में पावर्स का बंटवारा है। लिखित कॉन्स्टिट्यूशन है, सुपरमेसी ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन मतलब कॉन्स्टिट्यूशन ही सुप्रीम है, कॉन्स्टिट्यूशन के अनुसार ही गवर्नमेंट चल रहा है, उसके बिना कुछ नहीं हो सकता। ओके, रिजिडिटी मतलब rigidity of the constitution mean कुछ प्रोविजन कॉन्स्टिट्यूशन का आसानी से अमेंडमेंट नहीं किया जा सकता है, उसको आसानी से अमेंड नहीं किया जा सकता है। इंडिपेंडेंट जुडिशरी, ओके, और बाई कैमरलिज्म मतलब द्विसदनात्मक व्यवस्था है, राज्यसभा और लोकसभा। राज्यसभा में स्टेट के रिप्रेजेंटेटिव्स होते हैं, लोकसभा में सेंटर के रिप्रेजेंटेटिव्स होते हैं जो कॉन्स्टिट्यूशन जो भी कॉन्स्टिट्यूएंसीज है चुन के आते हैं। ओके, और राज्यसभा में स्टेट के रिप्रेजेंटेटिव्स होते हैं जो स्टेट के एमएलए के द्वारा चुन के आते हैं, ध्यान रखिएगा। ओके फ्रेंड्स, अब देखिए कॉन्स्टिट्यूशन बहुत ज़्यादा यूनिटरी फीचर्स को भी अपने अंदर रखा है, जिसको नॉन फेडरल फीचर्स कहते हैं। जैसे सेंटर स्ट्रॉन्ग है, ये फेडरेशंस को नहीं दर्शाता है, इस फेडरेशंस का हनन हो रहा है। सिंगल सिटीजनशिप, जबकि अमेरिका ऐसे कंट्रीज में डबल सिटीजनशिप की प्रावधान है, इंडिया में सिंगल सिटीजनशिप की प्रावधान है। ओके फ्रेंड्स, उसके बाद flexi flexibility of the constitution है, कुछ प्रावधान कॉन्स्टिट्यूशंस का साधारण मेजोरिटी के साथ अमेंड किया जा सकता है। उसके बाद integrated judiciary, appointment of the state government by the centre, कि सेंटर ही गवर्नर को अपॉइंट करेंगे, ये प्रावधान यूनिटरी फीचर्स को दिखाता है। उसके बाद ऑल इंडिया सर्विसेज, मतलब जैसे I S, I S, I P S, I F S, I R S S, I R S A, उसके बाद जितने भी एलाइड सर्विस के ऑफिसर्स हैं, इनको स्टेट के द्वारा रिप्रेजेंट कर, सॉरी सेंटर के द्वारा रिप्रेजेंट करके स्टेट में भेजे जाते हैं और स्टेट के कार्य करते हैं, लेकिन ये रिप्रेजेंटेटिव सेंटर्स के होते हैं। उसके बाद इमरजेंसी प्रोविजंस, इमरजेंसी प्रोविजंस लगाकर स्टेट सेंटर चाहे तो स्टेट के कार्य में दखल दे सकता है, उसमें एक तरह से राष्ट्रपति शासन लागू कर सकते हैं, अपने गवर्नर को भेज भेज कर वहाँ के कामकाज को अपने अंदर रख सकते हैं। तो ये कुछ यूनिटरी प्रोविजंस थे फ्रेंड्स, इसलिए हम कह सकते हैं इंडिया का कॉन्स्टिट्यूशंस ना यूनिटरी है ना फेडरल है, दोनों बीच के स्पिरिट्स को दर्शाता है। उसके उसके बाद देखिए, ये कहा जाता है कि जो फेडरेशन टर्म है ना, वो कॉन्स्टिट्यूशंस में कहीं यूज नहीं किया गया है। क्या है फेडरेशन नामक का फेडरेशन टर्म, ये फेडरेशन टर्म कॉन्स्टिट्यूशंस में कहीं यूज नहीं किया गया है। और आर्टिकल में ये बताया गया है कि India as a union of the state, India as a union of the state का मतलब ये हो जाता है कि इंडिया जो है फेडरल है, और इसमें एक तरह से ये कहा जाता है कि वन इंडिया का जो फेडरेशन है वो रिजल्ट ऑफ एग्रीमेंट नहीं है। ऐसा नहीं है कि स्टेट के साथ ये एग्रीमेंट किया गया है कि आप हमारे साथ जुड़िए, ऐसा नहीं है, स्टेट अपने मन से जुड़ा है। उसके बाद एक चीज़ अलग ये भी बता, बताया जाता है कि कोई स्टेट के पास ये पावर नहीं है कि वो फेडरेशन से अलग हो जाए। Okay, no state has the right to secede from the federation, ध्यान रखिएगा, no state has right to secede from the federation. मतलब यूनियन ऑफ द स्टेट दो चीज को रिप्रेजेंट करता है। एक पहला चीज ये कि स्टेट के साथ कोई एग्रीमेंट नहीं है फेडरेशन बनाने के लिए। दूसरा चीज कि जो स्टेट फेडरेशन के अंदर इंक्लूड हो गया, जो स्टेट इंडिया का पार्ट हो गया है, वो अपने मन से इंडिया से अलग नहीं हो सकता। ओके, उसके पास ये अधिकार नहीं है कि वो अपने मन से इंडिया से अलग हो जाएगा। ओके, इसलिए इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन जो है उसका ये मतलब है कि federal in the form but unitary in the spirit, spirit मतलब फेडरेशन फॉर्म के रूप में तो फेडरेशन है, फेडरल है, लेकिन इसके कुछ प्रावधान ऐसे हैं जो यूनिटरी को दर्शाता है, जो यूनिनेट यूनिटरी को दर्शाता है, जिसके वजह से ये यूनिटरी हो सकता है। ओके फ्रेंड्स, आगे देखते हैं।
आगे क्या है, parliamentary form of the government. आपको पता है कि भारत में parliamentary form of the government है और डेमोक्रेसी में दो प्रकार के गवर्नमेंट्स होते हैं। एक गवर्नमेंट्स को presidential form of the government बोलते हैं, जैसे अमेरिका में हो गया, चाइना में हो गया। चाइना तो छोड़िए, डेमोक्रेटिक कंट्री है ही नहीं, वहाँ तो डेमोक्रेसी के नाम पे धब्बा है चाइना। उसके बाद लेकिन इंडिया, इंडिया में डेमोक्रेटिक कंट्री है और parliamentary form of the government है। Okay friends, parliamentary form of the government है। इसका जो parliamentary form of the government होता है वो फ्रेंड्स, वो कॉपरेशन और कोऑर्डिनेशन जो लेजिस्लेटिव एंड एग्जीक्यूटिव्स होता है उनके बीच में cooperation and cooperation and coordination होता है, जिसकी वजह से ये सरकारें चलती है, ये सरकारें चलती है। मतलब एक तरह से कह सकते हैं कि जो एग्जीक्यूटिव हो, जो एग्जीक्यूटिव हो वो रिस्पॉन्सिबल होते हैं लेजिस्लेटिव के लिए। किसके लिए? लेजिस्लेटिव के लिए। अब पार्लियामेंट्री फॉर्म के कुछ फीचर्स हैं फ्रेंड्स, ऐसे पार्लियामेंट्री फॉर्म हम आगे भी पढ़ेंगे, फेडरल फॉर्म भी आगे एक टॉपिक होकर पड़ेगा, फिर भी दो चार फीचर्स है जिसको हम बता देते हैं। इसको Westminster form of the government भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Westminster form of the government भी बोलते हैं। और कुछ और प्रोविजंस है कि नॉमिनल एंड रियल एग्जीक्यूटिव्स होते हैं। नॉमिनल और रियल एग्जीक्यूटिव्स, ध्यान रखिएगा, नॉमिनल कौन हो गए और रियल कौन हो गए, रियल कौन हो गए और नॉमिनल कौन हो गए। रियल प्रधानमंत्री हो जाएंगे और नॉमिनल राष्ट्रपति हो जाएंगे, ध्यान रखिएगा। हमेशा मेजोरिटी पावर रूल करते हैं। क्या करते हैं? जो पार्टी मेजोरिटी में है, जो सत्ता में हो, वही रूल करता है। ओके, उसके बाद एग्जीक्यूटिव जो है उनका कलेक्टिव, कलेक्टिवली भी रिस्पॉन्सिबिलिटी, रिस्पॉन्सिबल होते हैं। वो एग्जीक्यूटिव जितने भी हुए हैं वो एक तरह से कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबल होते हैं लेजिस्लेचर के प्रति। उसके बाद एक तरह से कह सकते हैं जो लीडरशिप हो का प्राइम, प्राइम, प्राइम मिनिस्टर या फिर जो लीडरशिप का जो रोल निभाते हैं वो प्राइम मिनिस्टर या चीफ मिनिस्टर्स होते हैं। और पार्लियामेंट्री फॉर्म में हमेशा लोअर हाउस का ही डिजोल्यूशन होता है। क्या होता है? लोअर हाउस का ही डिजोल्यूशन होता है, चाहे वो लेजिस्लेटिव असेंबली हो या लोकसभा हो। अपर हाउस का डिजोल्यूशन नहीं होता है, मतलब अपर हाउस को भंग नहीं किया जा सकता है, जैसे राज्यसभा को और लेजिस्लेटिव काउंसिल्स को भंग नहीं किया जाता है। ओके फ्रेंड्स, ध्यान रखिएगा, ये भी फीचर्स आपके लिए क्लियर हो गया होगा, मैं यही आशा करूंगा। उसके बाद है क्या फीचर्स में कि synthesis of the parliamentary sovereignty and judicial supremacy. अब ये कह रहा है कि भारत का जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो पार्लियामेंट्री सॉवरेनिटी और जुडिशियल सुपरमेसी को भी दर्शाता है। ओके, पार्लियामेंट्री सॉवरेनिटी और जुडिशियल को भी दर्शाता है। अब देखिए पार्लियामेंट्री सॉवरेनिटी का मतलब ये है कि जो ब्रिटिश का पार्लियामेंट, इसका जो पार्ले-, पार्लियामेंट्री सॉवरेनिटी वाला जो कॉन्सेप्ट है वो ब्रिटिश के पार्लियामेंट से एसोसिएट है, और जुडिशरी सुपरमेटी, सुपरमेसी वाला जो कॉन्सेप्ट है वो अमेरिकन सुप्रीम कोर्ट से एसोसिएट है। उस, ओके फ्रेंड्स, उसके बाद स्कोप ऑफ जुडिशियल रिव्यू जो है वो भारत के सुप्रीम कोर्ट के, सुप्रीम कोर्ट का जो स्कोप ऑफ जुडिशियल रिव्यू है वो अमेरिका के सुप्रीम कोर्ट से थोड़ा कम है, न्यूरर है, वो ज़्यादा नहीं है। ओके, उसके बाद आगे देखते हैं कि इंटीग्रेटेड और इंडिपेंडेंट जुडिशरी सिस्टम है फ्रेंड्स। अब इंटीग्रेटेड जुडिशरी मतलब भारत में सबसे टॉप मॉडल का जुडिशरी कौन है? सुप्रीम कोर्ट है, सर्व, सर्वोच्चतम वाल न्यायालय जो जिसको बोलते हैं हम सुप्रीम कोर्ट बोलते हैं।
वो इंटीग्रेटेड कोर्ट्स, इंटीग्रेटेड है। इंटीग्रेटेड मीन्स मतलब कि उसमें चाहे तो स्टेट के भी लोग अपील कर सकते हैं, उनके जो लोअर पोर्शंस वाले हैं, जो पीआरआई हैं, जो पब्लिक सॉरी पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस के भी आदमी उनमें जाकर अपील कर सकते हैं। स्टेट्स भी चाहे तो वो स्टेट्स के भी झगड़े को सुलझाता है। और उसके बाद स्टेट्स में अलग से इंडिपेंडेंटली कॉन्स्टिट्यूशंस होता है, जिसको सुप्रीम कोर्ट के अंदर ही रहकर काम करना होता है। हर एक स्टेट्स के अपना अपना हाई कोर्ट्स होते हैं। उसके बाद हर एक हाई कोर्ट्स के अंदर बहुत सारे जिला होते हैं और हर एक जिला के अपना अपना अलग अलग कोर्ट्स होते हैं। ओके फ्रेंड्स, तो इस प्रकार से हेराकेरी चलाते आ, आ रहा है। ऊपर सुप्रीम कोर्ट मेंटेन्स करेंगे इन सब चीज़ों को, फिर नीचे हाई कोर्ट्स करेगा और हाई कोर्ट्स के नीचे डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स हो जाएगा। तो सुप्रीम कोर्ट यहाँ जो रोल निभा रहा है वो इंटीग्रेटेड कोर्ट्स का रोल निभा रहा है और नीचे के जितने भी कोर्ट्स हैं वो वो सब डिपेंडेंट हैं एक दूसरे पे। ओके, तो एक तरह से कह सकते हैं इंडिपेंडेंट जुडिशरी है और लेकिन वो इंटीग्रेटेड भी है। सुप्रीम कोर्ट सुपर इंटीग्रेटेड का रोल निभा रहा है और नीचे वाले इंडिपेंडेंटली अपना अपना काम कर रहे हैं। ओके फ्रेंड्स, तो ये ऐसा, उसके बाद ये कहा जाता है कि सुप्रीम कोर्ट्स को गारंटर फंडामेंटल राइट्स का भी गारंटी सुप्रीम कोर्ट ही देता है। गार्जियन ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन he supreme courts को ही बोला जाता है। अगर कॉन्स्टिट्यूशन में कुछ छेड़छाड़ हो रहा है तो इसके लिए सुप्रीम कोर्ट ही जिम्मेवार है और उस छेड़छाड़ को सुप्रीम कोर्ट ही रोक सकता है। ओके फ्रेंड्स, उसके बाद फंडामेंटल राइट्स जो कॉन्स्टिट्यूशंस में दिया गया है वो सुप्रीम कोर्ट से उसका गारंटी देता है कि अगर आपका फंडामेंटल राइट्स को कोई हनन करता है या आपके फंडामेंटल राइट्स को कोई छीनता है तो इसकी गारंटी मैं देता हूँ, आप मेरे यहाँ डायरेक्ट आ सकते हैं। ओके, अब आगे प्रोविजंस देखते हैं। देखिए फंडामेंटल राइट्स कुछ दिया गया है फ्रेंड्स, तो फंडामेंटल राइट्स टोटल छः हैं। पहले छः सात राइट्स थे, पहले कितने राइट्स थे? सात राइट्स थे, अब छह राइट्स हो गए हैं। ये पार्ट थर्ड में दिया गया है, कॉन्स्टिट्यूशन के पार्ट थर्ड में दिया गया है, उसको आप ध्यान रखिएगा। कॉन्स्टिट्यूशन के पार्ट थर्ड में दिया गया है। पहले छः सात थे, अब छः हो गए हैं। इकोनॉमिक राइट्स को हटा दिया गया है। छः राइट्स कौन कौन से हैं? राइट टू इक्वलिटी में चौदह से अठारह तक है, राइट टू फ्रीडम में आर्टिकल उन्नीस से बाईस तक है, राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन में तेईस से चौबीस वाला आर्टिकल है, right to freedom of religion में पच्चीस से लेकर अट्ठाईस तक का आर्टिकल है, कल्चरल एंड एजुकेशनल राइट्स उनतीस तीस हैं। उसके बाद राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडी जिसको सोल ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन बोलते हैं वो आर्टिकल थर्टी टू हो जाता है। किसको बोलते हैं? Soul of the constitution article thirty two को, जिसको राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज बोलते हैं। ओके फ्रेंड्स, ये सब चीज़ है। अब देखिए फंडामेंटल राइट जो है ना वो एक तरह से पॉलिटिकल डेमोक्रेसी को प्रमोट करता है। जस्टिसेबल इन नेचर का मतलब ये हो जाता है कि अगर वो उसका कोई हनन कर रहा है, वो आपका फंडामेंटल राइट्स कहीं दबाया जा रहा है, उसका अधिकार आपको नहीं मिल रहा है, तो आप डायरेक्ट जाकर सुप्रीम कोर्ट्स में या फिर किसी के सुप्रीम या हाई कोर्ट्स में जाकर आप अपील कर सकते हैं। आपके पास सुप्रीम कोर्ट जाने का भी अधिकार है और हाई कोर्ट जाने का भी अधिकार है। ओके फ्रेंड्स, हाई कोर्ट्स जो हेबियस कॉर्पस रिट्स है वो हाई कोर्ट्स भी पास करता है आर्टिकल 226 के तहत। कित, कि, कौन से आर्टिकल के तहत? आर्टिकल 226 के तहत। और सुप्रीम कोर्ट किसके तहत हैबियस का मतलब जो रिट्स हैं, चार छः जो रिट्स प्रोवाइड करवाने होते हैं वो रिट्स जैसे हैबियस कॉर्पस हो गया, अमेंडमेंट्स हो गया, प्रोविजंस हो गया, सरसरी हो गया, को वारंटो हो गया, ये सब जो रिट्स हैं, ये writs supreme court article 32 के तहत पास करते हैं। ओके, तो ध्यान रखिएगा। उसके बाद फंडामेंटल राइट्स एब्सोल्यूट नहीं है, इसको मतलब सब्जेक्ट टू रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस है कि मतलब अगर इमरजेंसी लगाया जाए तो कुछ फंडामेंटल राइट्स को छीन लिया जाता है। ओके, उसके बाद ये सैक्रोसैंक्ट भी नहीं है, इसमें अमेंडमेंट किया जा सकता है, ध्यान रखिएगा। अगला, अगला प्रोविजन है डायरेक्टिव प्रिंसिपल, जिसको डीपीएसपी बोलते हैं। ओके फ्रेंड्स, ये जस्टिसेबल नहीं है, मीन्स इसके हनन के बाद या फिर आप ये नहीं कह सकते हैं कि इस चीज़ को लागू किया जाए जो इसमें लिखा हुआ है। ओके, इसको novel features of the constitutions बोलते हैं। ये सोशल एंड इकोनॉमिक जो डेमोक्रेसी को दर्शाता है। क्या करता है ये? Idea of social and economic democracy को प्रमोट, डेमोक्रेसी का प्रमोट्स करता है। उसके बाद ये वेलफेयर स्टेट्स इन इंडिया में एस्टेब्लिशमेंट के बारे में बात करता है कि अगर भारत में वेलफेयर स्टेट स्टेट्स को एस्टेब्लिश किया जाए उस चीज़ के बारे में यही डीपीएसपी ही चर्चा करता है। उसके बाद ये नॉन जस्टिसेबल इन नेचर है, मीन्स मतलब इसको आप किसी कोर्ट में जाकर ये नहीं कह सकते हैं कि इस चीज़ को आप लागू करें या फिर इसकी गारंटी मुझे दिया जाए जो चीज़ आप डीपीएसपी में लिख रखें। ओके, इसके लिए स्टेट कोई जिम्मेवारी नहीं ले रहा है आपसे, तो इस चीज़ का आपका इस, इस चीज़ को आपको कोई गारंटी नहीं दिया जा रहा है, आप ध्यान रखिएगा। अब आगे का देखते हैं फ्रेंड्स। देखिए फंडामेंटल ड्यूटीज़ है फ्रेंड्स, आपको पता है ना कि जब हमारा कॉन्स्टिट्यूशन लागू हुआ था 1950 में, तब उस समय भारत में कोई फंडामेंटल ड्यूटीज नाम का कोई राइट्स, फंडामेंटल ड्यूटीज नाम का कोई ड्यूटीज नहीं था। 1975-77 के आसपास में जब इंदिरा गांधी की सरकार थी, जब देश में इमरजेंसी लगाया गया था, तो उस समय इस प्रकार की व्यवस्थाएँ थी या फिर इस समय विचार आया कि क्यों नहीं फंडामेंटल ड्यूटीज होना चाहिए ताकि साथ-साथ जो हमारे देश के नागरिक हैं उनको अपने अधिकार के बाद कर्तव्य का भी कुछ पा, पा, पालन करना चाहिए। तो इसीलिए स्वर्ण सिंह कमेटी की स्थापना की गई। क्या की गई? स्वर्ण सिंह कमेटी की स्थापना, ध्यान रखिएगा, स्वर्ण सिंह कमेटी। और बयालीसवां कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट जिसको फोर्टी सेकेंड बोलते हैं और mini constitution of the India भी बोलते हैं। ओके, क्या बोलते हैं? Mini constitution of the India 1976 में हुआ था। कब हुआ था? 1976 में स्वर्ण सिंह कमेटी के सिफारिश पे एट्टी सिक्स्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट 2000, सॉरी ये कुछ और चीज़ है, उसके बाद कुछ और फंडामेंटल ड्यूटीज ऐड किया गया इसमें, ध्यान रखिएगा। फोर्टी सेकेंड्स के तहत तो वो चीज़ ऐड किया गया था फंडामेंटल ड्यूटीज़, और एटी सिक्स कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट जब हुआ था उस समय भारत में एक, भारत के जो फंडामेंटल ड्यूटीज़ है उसमें एक और चीज़ को ऐड किया गया था, वो एक और फंडामेंटल ड्यूटीज़ को ऐड किया गया था। ओके फ्रेंड्स, जो शुरू का जो फंडामेंटल ड्यूटीज़ था उसके अलावा भी एक और फंडामेंटल ड्यूटीज़ को ऐड किया गया था, तो ध्यान रखिएगा। ओके फ्रेंड्स, और आर्टिकल्स, सॉरी आर्टिकल्स 51 के ए में फंडामेंटल ड्यूटीज़ के बारे में बताया गया, आर्टिकल 51 के ए में फंडामेंटल ड्यूटीज़ के बारे में बताया गया। और इसका जो पार्ट है फंडामेंटल ड्यूटीज़ का, कॉन्स्टिट्यूशन के पार्ट 4 के ए, क्या है, पार्ट 4 के ए वाला जो पार्ट है वो कॉन्स्टिट्यूशन का पार्ट हो जाएगा। चलिए अब सेक्युलर स्टेट्स के बारे में बात कर लेते हैं। ये भी फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट के थ्रू ही तीन चीज़ को ऐड किया गया था, ध्यान रखिएगा। सेकुलर सोशलिस्ट और इंटीग्रिटी। क्या? सेकुलर, सोशलिस्ट और इंटीग्रिटी। कॉन्स्टिट्यूशन के तीन शब्द को, कॉन्स्टिट्यूशन में तीन शब्द को ऐड किया गया था, सेकुलर, सोशलिस्ट और इंटीग्रिटी, ध्यान रखिएगा। और सेकुलर का मतलब ये है कि भारत का कोई अपना खास कोई रिलीजन नहीं है। ओके, कंट्री जो इंडिया है उसका स्टेट का कोई रिलीजन नहीं है, ये सेकुलर है, सर्व धर्मनिरपेक्षता को दिखाता है, ये सभी धर्म को मानता है, इसमें किसी एक धर्म की प्रधानता नहीं है। ओके फ्रेंड्स, ये भी 1942 के अमेंडमेंट एक्ट में लागू किया गया था। इसका भी एक बड़ा सा लिस्ट है, उसको देख लेंगे हम लोग। ओके, उसके बाद यूनिवर्सल एडल्ट एडल्ट फ्रेंचाइज का मतलब ये है, अपने भारत में ये प्रावधान दिया गया है कि जो भी व्यक्ति 18 साल से ऊपर का होगा उसको वोटिंग का राइट दिया गया है। फ्रेंड्स, ये हमारे देश के कॉन्स्टिट्यूशन के लिए गर्व की बात है, हमारे भारतवासियों के लिए गर्व की बात है कि यहाँ जो अठारह सौ अठारह से ऊपर वाले व्यक्ति को सभी को वोट का अधिकार दिया गया है। लेकिन बहुत सारे डेमोक्रेटिक कंट्रीज़ में इस प्रकार का अधिकार बहुत दिन तक नहीं मिल पाया था। कुछ कंट्रीज़ में तो अभी जाकर कुछ लोगों को अधिकार मिला है। तो we should be proud of our country because हम लोगों को ईयरली इस प्रकार का अधिकार मिल गया था। ये अधिकार हमें उन्नीस सौ नवासी के 68 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट के थ्रू 1988 के आसपास मिला था, ध्यान रखिएगा। ओके, उसके बाद salient features of the constitution में सिंगल सिटीजनशिप है कि भारत का जो सिटीजनशिप है, ऐसा नहीं है कि भैया जो स्टेट्स में है उनको भी कोई सिटीजनशिप दिया जाएगा और सेंट्रल में सेंट्रल अलग से सिटीजनशिप देगा। भारत सरकार ही सिर्फ एक सिटीजनशिप इशू करेगा, वो भारतीय सिटीजनशिप होगा। ओके, स्टेट्स का कोई सिटीजनशिप नहीं होगा। लेकिन अमेरिका में डुअल सिटीजनशिप का कॉन्सेप्ट है। क्या है? डुअल सिटीजनशिप का कॉन्सेप्ट है। अमेरिका में वहाँ के स्टेट भी सिटीजनशिप देती है और सेंटर भी सिटीजनशिप देती है, ध्यान रखिएगा। लेकिन इंडिया में सिर्फ सेंटर सिटीजनशिप देती है, स्टेट सिटीजनशिप नहीं देती है। अगला कॉन्स्टिट्यूशन है, कुछ इंडिपेंडेंट, अगला फीचर्स है, कुछ इंडिपेंडेंट बॉडीज है जिसको हमारा देश के कॉन्स्टिट्यूशंस मतलब प्रोविजन दिया है कि उसको legislative, executive and organs of the government certain independent body. Executive, legislative and judicial organs के अलावा कुछ इंडिपेंडेंस बॉडीज भी हमारे कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज के अंतर्गत आता है, जैसे कि elections commission, comptroller, auditor general के बारे में पढ़ेंगे, फिर पब्लिक सर्विस कमीशन हो गया, स्टेट पब्लिक सर्विस सर्विस कमीशन हो गया, जैसे BPSC टाइप का है, यूपीएससी है, फिर इलेक्शंस कमीशन है, यूपीएससी का खुद का बॉडी है। इस प्रकार की चीज़ों को एक extra constitutional bodies, sorry constitutional bodies के रूप में दिया गया है। ओके फ्रेंड्स, इमरजेंसी प्रोविजन से आपको पता होगा कि देश में तीन प्रकार की इमरजेंसी लगाई जाती है। आर्टिकल तीन सौ बावन में नेशनल इमरजेंसी है, आर्टिकल तीन सौ छप्पन में स्टेट्स इमरजेंसी है, आर्टिकल 360 में फाइनेंशियल इमरजेंसी है। ओके, तो ये प्रोविजंस भी है, आगे चलकर हम इमरजेंसी में इसको डिटेल में पढ़ेंगे। ओके फ्रेंड्स, अब एक लास्ट है थ्री टीयर गवर्नमेंट्स के। आपको पता होगा कि विश्व का सिर्फ एक ऐसा कंट्री इंडिया है जहां ग्रास रूट रूट डेमोक्रेटी की बात की गई है, जहां local P R P R I systems की बात की गई है। जब भारत का कॉन्स्टिट्यूशन लागू हुआ था 1950 1949 में जब इसको अडॉप्ट किया गया था, उस समय लोकल डेमोक्रेसी के बारे में कुछ बात नहीं थी, ग्रास रूट रूट लेवल की डेमोक्रेसी के ऊपर कोई बात नहीं थी। लेकिन 1992 में 1992 में सेवेंटी थर्ड और सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट के तहत एक में एक में म्यूनसिपल कॉरपोरेशंस के बारे में बात की गई है जो शहरी पंचायती राज है, और एक में ग्रामीण पंचायती राज के बारे में बात की गई है। ओके फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स ये थे फीचर्स ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशंस। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में बताइएगा, आगे से कंटिन्यू करना है या आगे क्या करना है, आप लोग फीडबैक जरूर दीजिएगा, तभी मैं इसको कंटिन्यू रख पाऊंगा, नहीं तो नहीं हो पाएगा। ओके फ्रेंड्स, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। फ्रेंड्स आप लोग चैनल पे बने रहिए, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।